हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं Ashish Classes पर। 28 ऑफ जून का फर्स्ट एडिटोरियल हम यहाँ डिस्कस करेंगे। और स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना है Ashish Classes. यहाँ पर Grammar का बैच अवेलेबल है जीरो टू एडवांस लेवल का, और एक ट्रांसलेशन का बैच चल रहा है हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का बैच। अगर आप अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना चाहते हैं या किसी एग्जाम में ट्रांसलेशन पूछा जाता है तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वो कोर्स है। अगर आप एडिटोरियल वाला बैच ज्वाइन करना चाहते हैं जो हर वेंसडे से स्टार्ट होता है, उसके लिए आपको Ashish Classes English app download कर लेना है, प्ले स्टोर से सीधा डाउनलोड करें। और यहाँ पर दो एडिटोरियल्स पर डे मिलते हैं आपको। एक एडिटोरियल जो होता है वो शाम को पाँच बजे जो यूट्यूब पर मिलता है वही होता है, लेकिन उसका पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर मिलेगा। एक दूसरा एडिटोरियल लेट नाइट को मिलता है, उसका पीडीएफ भी आपको मिल जाता है। ठीक है, क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल का कोर्स भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो इस तरीके से ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। तो आज के एडिटोरियल में कौन-कौन से वर्ड्स आप देखने को मिलेंगे वो देखिए। लेट ऑफ एक शब्द है, लेट ऑफ फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है एक्सक्यूज, पार्डन, एक्सोनरेट, एब्जॉल्व। किसी को माफ़ कर देना या दोष मुक्त कर देना, एक्सक्यूज, पार्डन, एक्सोनरेट, एब्जॉल्व। दूसरा है डैश। डैश का मतलब, डैश एक वर्ब है, इसका मतलब क्रैश, ब्रेक, स्मैश, शटर, तोड़ने को बोलते हैं। क्रैश करने को, ब्रेक करने को, स्मैश करने को, शटर करने को, तोड़ना। तीसरा शब्द आपको मिलेगा, एक फ्रेज है miss the mark. Miss the mark का मतलब होता है टू फेल, असफल हो जाना। ठीक है, ये होता है मिस द मार्क। नंबर फोर पे है प्रोस्क्राइब, जो कि एक वर्ब है, इसका मतलब है बैन, बार या एम्बार्गो, प्रतिबंध लगाना, ये होता है प्रोस्क्राइब। फिर है टिप द बैलेंस, ये एक फ्रेज है। टिप द बैलेंस का मतलब <clears throat> है कि to cause a change specially in making something more likely to happen, किसी चीज़ के घटित होने का कारण बनना, भी कोई चीज़ क्यों घटित हुई है उसके पीछे क्या कारण है, वो टिप द बैलेंस है। ठीक है, to cause a change specially in making something more likely to happen. फिर है लैश आउट एट, एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब क्रिटिसाइज करना होता है, आलोचना करना है। अगला है स्टेम फ्रॉम, ये भी एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है टू स्टार्ट और develop as the result of something, मतलब किसी के परिणाम स्वरूप घटित होना, उसको बोलते हैं स्टेम फ्रॉम। स्टिकिंग पॉइंट एक नाउन है, इसका प्लूरल स्टिकिंग पॉइंट्स बनता है और इसका मतलब है ऑब्स्टेकल, रुकावट। फिर एक फ्रेज मिलेगी आपको bring to a stand still, तो इसका मतलब है to cause a person और थिंग टू स्टॉप, मतलब कोई चीज़ का ठहर जाने का कारण बनना, किसी चीज़ का रुक जाने का कारण बनना। तो ये सब हैं। तो आज की क्लास में मैक्सिमम आपको फ्रेज या फ्रेजल वर्ब्स दी हुई हैं। आज का एडिटोरियल है another shade of grey on Pakistan staying in F A T F list. Another shade of grey, देखो शेड ऑफ grey वैसे एक फ्रेज के रूप में अगर लेते हैं तो इसका मतलब है कि ऐसी कंडीशन में होना कि वो सही है कि गलत है ये तय नहीं कर पाना। बाकी यहाँ पे शेड ऑफ grey ये grey लिस्ट में है पाकिस्तान, इसलिए कहा गया है कि एक बार फिर से इस शेड में पाकिस्तान आ गया है, grey शेड में आ गया कह सकते हो कि एक बार फिर से एफ ए टी एफ ने इसको अपनी लिस्टिंग में grey लिस्ट में रखा है पाकिस्तान को। ठीक है, किस को लेकर आर्टिकल है? On Pakistan staying in F A T F list. तो यहाँ पे इस बात को लेकर आर्टिकल है कि पाकिस्तान जो है वो अभी भी एफ ए टी एफ लिस्ट में बना हुआ है, अभी भी इसको बाहर नहीं किया गया है उस लिस्ट से। ठीक है, तो grey लिस्ट में होने का मतलब प्रतिबंध लगे हुए हैं पाकिस्तान पर, और अगर पाकिस्तान यहाँ पे थोड़ा सा और मतलब कुछ जो टास्क दिए गए हैं पाकिस्तान को अगर वो पूरे नहीं करता है तो ब्लैक लिस्ट होने का खतरा भी होता है, तो प्रतिबंध और बढ़ जाते हैं। इस प्रकार से लिस्टिंग बनाई जाती है। तो इस एडिटोरियल को हम एंड तक पढ़ेंगे। एक एडिटोरियल के माध्यम से जो नए स्टूडेंट को बता दूं, हम सीखते हैं ट्रांसलेशन, Grammar, वोकेबलरी, Comprehension, साथ में करंट हैपनिंग जो भी है उसके भी टच में हम आ जाते हैं, पता लग जाता है कि वर्तमान में क्या चल रहा है। तो एक एडिटोरियल मात्र से आधा घंटे से बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। ज़रूर से इस सेशन को आप शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक करके जाइएगा। आइए स्टार्ट करते हैं आज का editorial. While Pakistan stays on F A T F list, ये सब सब्जेक्ट हैं, ठीक है, इसकी वर्ब मैं बताऊंगा। While Pakistan stays on F A T F list, तो यद्यपि पाकिस्तान जो है वो एफ ए टी एफ लिस्ट में स्टे किया हुआ है, बना हुआ है, India must push for justice in cross border terror attacks. तो भारत को यहाँ पे मस्ट they रखा है, मतलब ऑब्लिगेशन है कि ज़रूर से ज़रूर, पुश फॉर का मतलब प्रयास करना चाहिए, जस्टिस न्याय मिले भारत को, किसके लिए? क्रॉस बॉर्डर टेरर अटैक्स, कि सीमा पार से जो आतंकवादी हमले होते हैं उसमें जस्टिस प्राप्त करने का प्रयास भारत का होना चाहिए। ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पे एक वाइल से जब सेंटेंस हो तो दो क्लोज होते हैं, तो एक क्लोज तो ये है। तो आप कह सकते हैं कि यद्यपि पाकिस्तान ठीक है एफ ए टी एफ लिस्ट में है, फिर भी भारत को यहाँ पे ज़रूर से प्रयास करना चाहिए कि क्रॉस बॉर्डर टेरर अटैक्स जो भारत पर होते हैं उसका इसको जस्टिस मिले। एक बात यहाँ पे काम की ये है, पहले तो समझ लो कि सब्जेक्ट और वर्ब कौन कौन से हैं। तो पाकिस्तान सब्जेक्ट है, स्टेज वर्ब है, इंडिया सब्जेक्ट है और मस्ट पुश यहाँ पे वर्ब है। ठीक है, अच्छा, इसके अंदर काम की बात यह है कि लिस्ट के लिए आप ऑन लगाते हैं, इन नहीं लगाते हैं। कोई भी किसी लिस्ट में हो इसके लिए ऑन का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा इसको। ठीक है, और वाइल से कनेक्ट करने पर दो क्लोज जो होते हैं वो एक दूसरे के विपरीत रिजल्ट ला कर देते हैं, वाइल एक कंजंक्शन के रूप में है। आगे देखिए, Pakistan hopes of being let off, Pakistan की आशाएं, किस चीज़ की आशाएं? इस चीज़ की कि पाकिस्तान को क्या कर दिया जाएगा, लेट ऑफ कर दिया जाएगा। लेट ऑफ का मतलब एक्सक्यूज पढ़ा था, पार्डन पढ़ा था, एक्सोनरेट था, एब्जॉल्व था, माफ़ करना है ना, या दोषमुक्त करना। तो पाकिस्तान की आशाएं थी कि इसको माफ़ कर दिया जाएगा। अच्छा देखो, बीइंग के साथ में यहाँ पे कौन सी फॉर्म है? ये थर्ड फॉर्म है, क्योंकि लेट की तीनों फॉर्म सेम होती है। अब बी या बीइंग, मतलब बी का कोई भी फॉर्म है तो इसका मतलब मान के चलें कि वो थर्ड फॉर्म या I N G दो ही रूप लेता है बी का फॉर्म, तो यहाँ पे ये थर्ड फॉर्म है। ठीक है, तो पाकिस्तान की जो आशाएं हैं किसकी, कि पाकिस्तान को माफ़ कर दिया जाएगा, दोषमुक्त कर दिया जाएगा। कहाँ से? जो F A T F, F A T F की फुल फॉर्म ये है, इसकी grey लिस्ट से। तो ये आशाएं जो हैं वर डैश्ड, डैश का मतलब क्या बताया था? क्रैश, शटर, है ना, मतलब एक प्रकार से तोड़ना, क्रैश करना, ब्रेक करना, शटर करना, स्मैश करना। तो हॉप्स जो हैं वो टूट गई, वंस अगेन एक बार फिर से इनको फिर से तोड़ दिया गया। और कब? एज, क्योंकि ये कंजंक्शन है एज, इसका मतलब बिकॉज है। द 39 मेंबर ग्रुपिंग, ये ग्रुपिंग है एफ ए टी एफ समूह। 39 मेंबर मतलब इसमें उनचालीस सदस्य हैं, 39 मेंबर्स हैं। अरे मेंबर्स क्यों नहीं किया? क्योंकि ग्रुपिंग भी नाउन है और मेंबर भी नाउन है, तो नाउन से पहले जब नाउन लगती है तो उसे कहते हैं हम नाउन मॉडिफायर। और नाउन मॉडिफायर जो है वो एडजेक्टिव की तरह फंक्शन करता है और एडजेक्टिव का प्लूरल नहीं बनता है, इसलिए यहाँ पे मेंबर्स नहीं हो सकता। ठीक है, क्योंकि उनचालीस सदस्य जो हैं इस समूह के, उन्होंने तय किया क्या, to keep it on the list, कि इसको रखा जाए किसमें, लिस्ट में। मैंने कहा था लिस्ट से पहले ऑन लगेगा। And even add more task, और यहाँ पे ये भी तय किया कि यहाँ तक कि और भी टास्क इसको दिए जाएं। ठीक है, ये टास्क भी पूरे करो तब जाके हम हटाएंगे, ये भी तय किया। इवन है वो एम्फेसाइज करने के लिए आता है कि ये भी तय किया, ऐड का मतलब जोड़ना, मोर टास्क का मतलब और अधिक टास्क इसको दिए जाएं। तो यहाँ तक एक सेंटेंस पूरा होता है। इस सेंटेंस में अगर बात करें सब्जेक्ट और वर्ब की, तो हॉप्स की वर्ब है वो वर्ड डैश्ड है, और ये 39 मेंबर ग्रुपिंग जो सब्जेक्ट है इसकी वर्ब डिसाइडेड है, और इसी की वर्ब यहाँ पे ऐड है क्योंकि एंड से जुड़ा हुआ है। तो पाकिस्तान की आशाएं जो थी कि इसको दोषमुक्त कर दिया जाएगा, इसको माफ़ कर दिया जाएगा grey लिस्ट से, वो आशाएं यहाँ पे तोड़ दी गई एक बार फिर से, क्योंकि उनचालीस सदस्यों का जो ये ग्रुप है एफ ए टी एफ, इसने तय किया कि इसको इस लिस्ट में रखा जाए और यहाँ तक कि इसको और भी टास्क दिए जाएं। इवेंचुअली, इवेंचुअली का मतलब होता है अंततः, फाइनली, एडवर्ब है, इसका मतलब क्या होता है, फाइनली। तो अंततः Pakistan miss the mark, miss the mark का मतलब क्या होता है, फेल होना, असफल होना। पाकिस्तान असफल हो गया, किस काम में असफल हो गया, एफ ए टी एफ की grey लिस्ट से बाहर आने में। बाई वन क्रूशियल पॉइंट, और किस कारण से असफल हो गया, एक महत्वपूर्ण पॉइंट था वो पूरा नहीं कर पाया। क्रूशियल का मतलब है इंपॉर्टेंट, सिग्निफिकेंट, वाइटल। ठीक है, आउट ऑफ 27, तो 27 इसको पॉइंट दिए गए थे, टास्क दिए गए थे, 27 में से एक पॉइंट इसने पूरा नहीं किया, इस कारण से ये असफल हो गया। बीइंग जज्ड, अब ये हाइफन लगा के बताया कि वो कौन सा पॉइंट था। बीइंग जज्ड डेफिशिएंट, डेफिशिएंट एक सफिशिएंट का ऑपोजिट है, डेफिशिएंट का मतलब कमी रह गई, सफिशिएंट का मतलब काम पूरा हो गया, पर्याप्त हो गया। तो इसको ये जज किए जाने में कि भी इसको जज किया गया डेफिशिएंट, मतलब इसमें कमी पाई गई, किस चीज़ में, इन प्रोसिक्यूटिंग। प्रोसिक्यूट का मतलब होता है मुकदमा लगाना किसी पर, लीगल केस दायर करना, ठीक है, लॉ सूट फाइल करना। तो इसने मुकदमा नहीं लगाया किस पर, द सीनियर लीडरशिप, वरिष्ठ जो नेतृत्व है उस पर। और नेतृत्व किसका, of UN proscribe terror groups. Proscribe का मतलब क्या बताया था, बैन करना, बार करना, एम्बार्गो, प्रतिबंध लगाना। अब यहां तो एक्चुअल में एडजेक्टिव फॉर्म में है ये कि यूएन के द्वारा प्रोस्क्राइब टेरर ग्रुप्स, वो आतंकवादी ग्रुप जिनको प्रतिबंधित किया गया है, उनका जो सीनियर लीडरशिप है उन पर इसने मुकदमा नहीं किया, इस पॉइंट पर यह खरा नहीं उतरा, इस कारण से ये इस लिस्ट से बाहर नहीं निकल पाया। तो यहां तक की बात अगर फिर से करेंगे हम, तो फाइनली अंततः पाकिस्तान असफल हुआ, एक क्रूशियल पॉइंट से रह गया ये, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था उससे ये मिस कर गया इस मार्क को 27 में से। क्या, बीइंग जज्ड डेफिशिएंट, कि इसको अभी हाइफन लगा के इसने डिस्क्राइब किया है कि इसको क्या किया गया, जज किया गया डेफिशिएंट, कि ये इसमें कमी रह गई। किस चीज़ में, कि मुकदमा नहीं लगाया इसने, किस पर, यूएन के द्वारा प्रतिबंधित जो टेरर ग्रुप्स हैं उसके सीनियर लीडरशिप पर से मुकदमा नहीं किया, इस कारण से इसको बाहर नहीं निकाला। The FATF works closely, FATF की वर्ब है वो वर्क्स है, एफएटीएफ काम करता है क्लोजली, बहुत ही नज़दीकी से, with the UN Security Council's listing, किसके साथ, यूएन की जो सुरक्षा परिषद है उसकी जो सूची है, लिस्टिंग ऑफ टेरर ग्रुप्स, तो वो जो टेरर ग्रुप्स की सूची बनाता है ना उसके साथ मिलकर ये काम करता है। एज इट इवेल्युएट्स, क्योंकि एज यहाँ पे कंजंक्शन है, इट ये एफएटीएफ के लिए है, इवेल्युएट्स असेस करना है, मूल्यांकन करना है, तो ये मूल्यांकन करता है किस कंट्रीज ऑन देयर एफर्ट्स, तो ये देशों का मूल्यांकन करता है किस आधार पर, उनके प्रयासों के आधार पर। प्रयास किसके, इन एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और countering the financing of terrorism, इस आधार पे, ठीक है। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कि यहाँ पे प्रयास कि भाई आप मनी लॉन्ड्रिंग मतलब आप अगर इलीगल तरीके से पैसा मंगवाते हो, भेजते हो, उसको मनी लॉन्ड्रिंग बोलते हैं। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब कि उसको रोकने के, एंटी जहां लग गया वो विपरीत हो गया, तो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के क्या प्रयास आपने किए हैं। या काउंटरिंग, काउंटरिंग का मतलब भी अपोज करना होता है, एंटी का काम ही करता है। द फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म, आतंकवाद को काउंटर करने के लिए आपके प्रयास कैसे हैं, इन सबको इवेल्युएट करता है, ठीक है। यहाँ तक फिर से देखेंगे तो एफएटीएफ की वर्क तो हो गई वर्क्स, क्लोजली है वो यहाँ पे एडवर्ब है, तो एफएटीएफ बहुत ही क्लोजली काम करता है किसके साथ, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो लिस्टिंग है टेरर ग्रुप्स की उसको, उसके साथ, क्योंकि ये इवेल्युएट करता है, जांचता है देशों को उनके प्रयासों के आधार पर कि देशों ने कितना प्रयास किया ए एम एल और सी एफ टी, जो ये फुल फॉर्म दे रखी है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और countering the financing of terrorism, इसको रोकने का कितना प्रयास किया। Pakistan failure to convict, convict जो होता है इसका मतलब दोष लगाना है, आरोप लगाना है, इसका ऑपोजिट होता है वो एक्विट होता है, A C Q U I T, ठीक है। कई लोग ढूंढ रहे होंगे कि सर यहाँ पे ऑफ क्यों नहीं आया, तो ये ऑफ तब लगता है इसके बाद में, क्योंकि ऑफ लगाने से प्रेपोजिशन भी चाहिएगा आपको इसका, तो प्रेपोजिशन तो इसमें दे नहीं रखा है इसका ऑब्जेक्ट, तो ये तो सीधा कन्विक्ट इसने यूज किया है, वो ट्रांजिटिव वर्ब के रूप में यूज किया है। जे ई एम चीफ मशहूर, अ, मसूद अजहर है वो इसका ऑब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पे ऑफ की आवश्यकता है नहीं आपको। तो पाकिस्तान का जो फेलियर है, पाकिस्तान की जो असफलता है किसमें, जैश ए मोहम्मद के चीफ मसूद अजहर को कन्विक्ट करने में, कि इसने इस पर दोष नहीं लगाया, इस पर आरोप नहीं लगाया, इसमें जो असफलता है, एंड अदर्स और बाकी के जो भी, अ, आतंकवादी हैं उन पर उनको कन्विक्ट नहीं किया, इसमें जो असफलता है, अपीयर्ड, ये ऐसा लगा to tip the balance against it. Tip the balance का मतलब है किसी चीज़ के होने का कारण बनना, cause to happen something, cause to bring change, है ना। तो ये इसके खिलाफ गया, पाकिस्तान के खिलाफ क्या चीज़ें गई, पाकिस्तान की असफलता कि पाकिस्तान जो है मसूद अजहर को कन्विक्ट नहीं कर पाया और बाकी आतंकवादियों को कन्विक्ट नहीं कर पाया, तो शायद यही कारण रहा कि पाकिस्तान यहाँ पे असफल रहा बाहर आने में। The Pakistani government publicly protested the decision.
पाकिस्तान की सरकार ने सार्वजनिक रूप से इस डिसीजन का क्या किया, विरोध किया। एफएटीएफ का जो डिसीजन है इसका इसने विरोध किया, पॉइंटिंग आउट इशारा करते हुए, that many countries that had largely completed action plans, कि अनेकों देश दैट जिन्होंने हैड लार्जली कंप्लीटेड, जिन्होंने बड़े स्तर पर कंप्लीट किए थे एक्शन प्लान, जो भी एक्शन प्लान दिए गए थे कि ये टास्क आपको पूरे करने हैं वो पूरे कर दिए थे, हैंडेड टू देम, है ना, प्लान्स हैंडेड टू देम, वो योजनाएं जो उनको सौंपी गई थी, have been delisted in the past, ठीक है, तो उनको क्या कर दिया गया, भूतकाल में डीलिस्ट कर दिया गया। डीलिस्ट करने का मतलब सूची से हटा दिया गया। तो ये इन्होंने तर्क दिया। क्या कहना चाह रहे हैं? The Pakistani government publicly protested the decision, Pakistan की सरकार ने पब्लिकली प्रोटेस्ट किया इस डिसीजन का। पाकिस्तान की सरकार ने इस निर्णय का सार्वजनिक रूप से क्या किया, विरोध किया, ये इशारा करते हुए कि अनेकों देश ऐसे हैं जिन्होंने बड़े स्तर पर एक्शन प्लान्स को कंप्लीट किया, वो एक्शन प्लान जो उन देशों को सौंपे गए थे। हैंड का मतलब यहाँ पे सौंपना है, गिव, प्रोवाइड, ये सब है। तो इन देशों को अब देखो यहाँ पे आप देखिए, ये जो दैट पाकिस्तानी गवर्नमेंट दे रखा था इसकी वर्ब तो प्रोटेस्टेड है, फिर दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, इसका कनेक्शन इससे है, इसकी जो वर्ब है वो यहाँ पे हैड कंप्लीटेड है लार्जली, यहाँ पे एडवर्ब है। फिर मैनी कंट्रीज की वर्ब है वो हैव बीन डिलिस्टेड, ये पैसिव वॉइस है, बी के साथ थर्ड फॉर्म दे रखा है, ठीक है। तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट पब्लिकली प्रोटेस्ट किया डिसीजन का, और पॉइंटिंग आउट यहाँ पे दे रखा है, पॉइंटिंग आउट क्या कहलाएगा, ये आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल कहलाएगा, ठीक है। ये पॉइंटिंग आउट जो यहाँ पे है इसे आप कहेंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल है। क्यों? क्योंकि आईएनजी फॉर्म बीच में आती है और कंटिन्यूअस एक्शन डिनोट करती है, तो उसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है। तो ये इशारा करते हुए यहाँ पे विरोध किया कि अनेकों देश जिन्होंने जो उनको एक्शन प्लान सौंपे गए थे उनमें से बड़े स्तर पर, मतलब पूरे तो नहीं किए कंप्लीट, लेकिन बड़े स्तर पर जिन्होंने कंप्लीट कर दिए थे उनको पास्ट में डिलिस्ट कर दिया गया है, ठीक है। Pakistan which was on the FATF increased monitoring list, Pakistan which यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन पाकिस्तान से कनेक्ट कनेक्शन होगा, तो जो कि था एफएटीएफ की इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट में, पाकिस्तान जो कि एफएटीएफ की इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट में था, मतलब बढ़ी हुई monitoring list, monitoring list, list, monitoring मतलब निरीक्षण करने वाली, और इंक्रीज्ड मतलब बढ़ी हुई, मतलब मॉनिटरिंग काफ़ी सख्ती से कर रहा था एफएटीएफ इस पे। फ्रॉम 2009 टू 2015, कब से कब तक, 2009 से 2015 तक, was taken off the grey list, इसको टेक ऑफ कर दिया गया, मतलब रिमूव कर दिया गया, हटा दिया गया इस लिस्ट से, कब, 2015 में। इन अ सिमिलर मैनर, इसी तरीके से, किस तरीके से, जैसे और देशों को डिलिस्ट किया गया वैसे इसको भी हटा दिया गया। Before it was relisted in 2018, किससे पहले, 2018 से पहले, 18 में क्या हुआ था, इसको एक बार फिर से इस सूची में डाल दिया गया था। इट यहाँ पाकिस्तान के लिए है, वॉज रीलिस्टेड पैसिव वॉइस है, इसको फिर से इस लिस्ट में डाल दिया गया था, ठीक है। फिर समझना, क्या कहना चाह रहा है? तो पाकिस्तान जो कि एफएटीएफ की इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट में था, उस सूची में जहां पर ज़्यादा मॉनिटरिंग की जाती है एफएटीएफ के द्वारा, बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया जाता है किसी देश की एक्टिविटीज़ को, तो उस लिस्ट में ये था। कब से कब तक? 2009 से 15 तक। तो इसको grey लिस्ट से क्या कर दिया गया? टेक ऑफ हटा दिया गया 2015 में। इन अ सिमिलर मैनर, इसी तरीके से, किस तरीके से? जिस तरीके से और देशों का हवाला पाकिस्तान ने दिया कि उनको हटाया गया वैसे। और किससे पहले? 18 से पहले। 18 में क्या हुआ था? इसको रिलिस्ट किया गया था। Pakistani leaders have predictably lashed out at, lash out at का मतलब क्या था? क्रिटिसाइज करना, सेंसर करना, ये सब मतलब सेंसर, क्रिटिसाइज, आलोचना करना। तो पाकिस्तान के नेताओं ने प्रेडिक्टेबली, प्रेडिक्टेबली का मतलब क्या होता है कि पूर्व अनुमानित तौर पर, जैसा कि पहले से सोच रखा था। प्रेडिक्शन वैसे भविष्यवाणी को बोलते हैं, तो जैसा पहले से लग रहा था वैसा ही किया इन्होंने। तो पाकिस्तान के नेताओं ने क्या किया है? भारत की निंदा की है। फॉर लॉबिंग, लॉब का, लॉबी का मतलब है एडवोकेट करना, सपोर्ट करना, एडवोकेट करना या सपोर्ट करना, लिख लीजिएगा इसको, एडवोकेट या सपोर्ट। तो पाकिस्तान ने भारत की निंदा की है किसकी? कि भाई इसने, भारत ने क्या किया है? लॉबी किया है, एडवोकेट किया है किस चीज को? For its continued listing. Its या पाकिस्तान के लिए है, कंटिन्यूड लगातार लिस्टिंग की लिस्टिंग बना रहे, कि पाकिस्तान इस सूची में लगातार बना रहे, इस चीज को इसने सपोर्ट किया है, ये इसने कहा। While others have hinted that, जबकि और जो अन्य हैं उन्होंने ये हिंट दिया that the decision stems from, stem from का मतलब है परिणाम स्वरूप घटित होना, to happen as a result of something, ठीक है। जबकि कईयों को लगा, कईयों ने संकेत दिया यहाँ पे कि जो डिसीजन है किस कारण से आया है, ये एफएटीएफ में लिस्टिंग में क्यों नहीं हटाया इसने grey लिस्ट से। A refusal to allow the US, कि इसने इनकार कर दिया था, रिफ्यूज कर दिया था किस चीज़ को, किसको? यूएस को, किस चीज़ का? The use of its bases, कि यूएस को इसने मना कर दिया था कि वो अपने बेसिस का इस्तेमाल नहीं करना दे, करने देगा। After America's pull out from Afghanistan, किसके बाद? अमेरिका के विड्रॉ होने के बाद। पुल आउट का मतलब है विड्रॉ होना। तो अफगान, जो अफगानिस्तान में सेना लगी हुई थी अमेरिका की, अमेरिका ने पुल आउट किया तो उसने कहा कि भाई आप हमें अपने बेसिस का इस्तेमाल करने दें, तो इसने मना कर दिया। तो इसको लगा कि भाई इस कारण से हमारे साथ ऐसा हुआ। कुछ ने कहा कि भारत के कारण हुआ, कुछ ने कहा कि अमेरिका के कारण ऐसा हुआ है। एक बार फिर समझें, पाकिस्तान के लीडर्स ने, ये आपका एडवर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मैन वर्ब है, और लैश आउट एट एक वैसे एक फ्रेज है, फ्रेजल वर्ब मान सकते हैं। तो पाकिस्तान के लीडर्स ने जैसा कि पहले से लग रहा था वैसा ही इन्होंने भारत की आलोचना की। किसके लिए? लगातार ये जो लिस्टिंग में बना हुआ है इसका सपोर्ट करने के लिए इन्होंने कहा कि भारत ने इसके कंटिन्यूड लिस्टिंग के लिए लॉबी किया है, एडवोकेट किया है। जबकि वाइल, ये कंजंक्शन है, जबकि अन्य जो है उन्होंने संकेत किया कि जो डिसीजन है किस कारण से आया है। ये डिसीजन इसलिए आया है क्योंकि पाकिस्तान ने इनकार कर दिया। किससे? पाकिस्तान ने यूएस को अलाउ करने से इनकार कर दिया। क्या अलाउ करने से? अपने बेसेस को यूज करने से। और किसके बाद? जब अमेरिका पुल आउट कर गया अफगानिस्तान से, उसके बाद। At FATF hearings, hearing सुनवाई, तो एफएटीएफ में जब सुनवाई चल रही थी इस केस की, the Imran Khan government said, Imran Khan government ने कहा, it had introduced and amended terror financing laws, कि इसने टेरर फाइनेंसिंग लॉज जो हैं वो इंट्रोड्यूस भी किए हैं, बनाए भी हैं और जो फिलहाल अस्तित्व में है उनमें सुधार भी किया है। Which have enabled the prosecution of more than thirty UN proscribed leaders. और ये जो लॉज बनाए हैं, इन लॉज की बात कर रहे हैं, इन्होंने क्या किया है कि मुकदमा हो सकता है फिर इनसे, इन लॉज के कारण प्रोसिक्यूशन को इनेबल कर दिया गया है। इनेबल का मतलब किसी चीज़ को आ, मतलब समर्थ कर देना, ठीक है। तो ये प्रोसिक्यूशन हो पाएगा of more than thirty union UN proscribed leaders. UN के द्वारा जिन लीडर्स को प्रतिबंधित किया गया है तो तीस से अधिक उन लीडर्स पर प्रोसिक्यूशन अब संभव हो पाएगा एंड their associates, और उन लीडर्स के जो सहयोगी हैं उन पर यह हो पाएगा फॉर टेरर फाइनेंसिंग, किसके लिए? आतंक को वित्त पोषित करने के लिए, आतंकवादियों को वित्त पोषित टेरर फाइनेंसिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ तक की बात फिर से कर लें कि एफएटीएफ की जो सुनवाई चल रही थी उसमें इमरान खान सरकार ने कहा कि इट, इमरान खान सरकार के लिए सेड है, इट दे रखा है वो पाकिस्तान के लिए गवर्नमेंट, पाकिस्तान गवर्नमेंट के लिए है, तो इसकी वह हेड इंट्रोड्यूस्ड है कि इसने, सरकार ने क्या किया है, टेरर फाइनेंसिंग लॉज को इंट्रोड्यूस किया है और अमेंड किया है, विच हैव इनेबल्ड, और इन टेरर फाइनेंसिंग लॉज ने क्या किया है, जो तीस से अधिक यूएन के द्वारा प्रतिबंधित लीडर्स हैं उनके प्रोसिक्यूशन को इनेबल किया है और उनके एसोसिएट्स को इनेबल किया है, किस लिए? टेरर फाइनेंसिंग के लिए। वाइल इट इज अनक्लियर, तो कह रहे यद्यपि ये अस्पष्ट है, अब ये वाइल है वो कंजंक्शन है, दो क्लोज यहाँ पे होंगे, दोनों एक दूसरे के विपरीत मिलेंगे आपको। तो यद्यपि यह अस्पष्ट है how many of those are actually serving jail time, ये दोज आ रहा है उन एसोसिएट्स और जो प्रोस्क्राइब प्रोस्क्राइब लीडर्स हैं उनके लिए, जो प्रतिबंधित नेता हैं यूएन की लिस्ट में उनके लिए। तो इन प्रतिबंधित नेताओं में से कितने जो हैं वो अभी वास्तव में जेल काट रहे हैं, द कन्विक्शंस कितनों पर मतलब आरोपण हुआ है दोष का, अपराध आ, मतलब सिद्ध हो पाया है, एंड प्रिजन टर्म्स, और कितना मतलब यहाँ पे प्रिजन टर्म है, कितने समय की यहाँ पे दिया गया है, मतलब उनको जेल हुई है, ये स्पष्ट है। Between fifteen to thirty years are a break from the past, तो ये कह रहा है बिटवीन 15 टू 30 ईयर्स, मतलब 15 से 30 वर्ष के बीच are a break from the past. तो कहने का मतलब ये कह रहा है कि भाई पीछे अगर पास्ट की बात करें तो 15 से 30 साल तक का मतलब ये ब्रेक है। When Pakistani authorities would hold those leaders on charges, तो उस समय पास्ट में क्या हुआ करता था कि पाकिस्तान के जो अधिकारी हैं वो इन लीडर्स को चार्जेस पर, आरोपों पर होल्ड करते, मतलब चार्जेस इन पर लगाते अंडर इंटरनेशनल प्रेशर, किसके कारण, अंतर्राष्ट्रीय दबाव के कारण, एंड सब्सिक्वेंट रिलीज देम, और बाद में क्या होता, बाद में उनको रिलीज कर देते। सब्सिक्वेंटली का मतलब है आफ्टरवर्ड्स।
बाद में इनको रिलीज कर देते। एक बार फिर समझ लो कि यद्यपि ये अस्पष्ट है कि कितने जो हैं उनमें से वास्तव में जेल काट रहे हैं, ये एक पूरा यहाँ पे भाई ये यद्यपि अस्पष्ट है तो इट की वर्ब तो इज है, अनक्लियर यहाँ पे एडजेक्टिव है, इज यहाँ पे लिंकिंग वर्ब है, हाउ मैनी यहाँ पे अब प्रश्न पूछ रहा है, हालांकि अब ये इसका सब्जेक्ट काम करेगा, इसकी वर्ब आर है कि कितने लोग हैं जो वास्तव में यूएन के प्रोस्क्राइब्ड लिस्ट में से वो लीडर्स की संख्या कितनी है जो वास्तव में जेल टाइम काट रहे हैं। The convictions and prison terms between fifteen to thirty years are a break from the past. अब ये नया क्लोज यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, जो कन्विक्शन और प्रिजन टर्म्स हैं, जो मतलब दोषारोपण करना और प्रिजन टर्म्स देना, मतलब किसी को आरोपी सिद्ध करना और उनको प्रिजन टर्म देना कि इतने समय की जेल हुई है, between fifteen to thirty years are a break from the past. ये मैंने गलत कर दिया यहाँ पे, ये आर जो है वो इसके लिए लगाइए, ठीक है, मतलब पंद्रह से तीस साल तक का jail term are a break from the past. Break का मतलब यहाँ पे ये चीज़ें टूट जाती हैं, ये लगाते तो हैं लेकिन इसको बीच में ब्रेक कर देते हैं। पास्ट में तो ऐसा ही देखने को मिला है कि जब क्या हुआ था पास्ट में, अभी समय की बात कर रहा है इसलिए टाइम एडवर्बियल दे रखा है, एडवर्ब है और एडवर्ब ऑफ टाइम है, कि जब Pakistan authorities would hold, would actual में पास्ट हैबिट को बताने के लिए भी आता है, would plus V zero use to के अर्थ में पास्ट हैबिट को बताने के लिए भी आता है। तो पाकिस्तान के अधिकारी क्या किया करते थे, ये उन नेताओं को, इन नेताओं को क्या करते, होल्ड करते, मतलब पकड़ते चार्जेस पर, आरोपों पर, किसके कारण, अंतर्राष्ट्रीय दबाव के कारण, और बाद में उनको रिलीज कर देते। समझ में आ गया होगा कि यद्यपि यह स्पष्ट है कि कितने जो उनमें से नेता हैं वो जेल टाइम सर्व कर रहे हैं, मतलब उनको जेल हुई है। फिर कह रहा है कि जो कन्विक्शन और प्रिजन टर्म्स हैं पंद्रह से तीस साल तक का बीच में मान लीजिए, है ना, are a break from the past. तो मतलब ये जो चीज़ें देखने को मिलती हैं कन्विक्शन प्रिजन टर्म्स जो हैं कि भाई कितना जेल हुई है, पंद्रह से तीस साल की जेल अगर उनको होती है तो ये मतलब एक प्रकार से पास्ट में अगर देखें तो एक ब्रेक उसमें देखने को मिलता है। कैसे वो बता रखा है आगे। By making this the sticking point, sticking point का मतलब क्या होता है, ऑब्स्टेकल, हिंड्रेंस, रुकावट। तो इसको एक रुकावट बनाते हुए, बाई प्रेपोजिशन है तो आईएनजी लगा, ऐसा करते हुए, क्या करते हुए, इसे एक स्टिकिंग पॉइंट बनाते हुए, the FATF which works on the principle of mutual compliance, FATF जो कि काम करता है किस पर, म्यूचुअल कंप्लायंस के प्रिंसिपल पर। म्यूचुअल का मतलब परस्पर, कंप्लायंस का मतलब क्या होता है, कंप्लायंस का मतलब है कंप्लाई करने का प्रोसेस, कंप्लायंस का मतलब है किसी चीज को मानना, ओबे करने की प्रोसेस, ठीक है, कंप्लाई से बनता है ये। तो इसे एक स्टिकिंग पॉइंट बनाते हुए एफएटीएफ जो कि म्यूचुअल कंप्लायंस के आधार पर काम करता है, हैज मेड इट क्लियर, इसने ये स्पष्ट कर दिया that Pakistan must complete the prosecution, कि पाकिस्तान को निश्चित रूप से जरूर से जरूर कंप्लीट करना पड़ेगा इन सभी प्रोस्क्राइब्ड लीडर्स के प्रोसिक्यूशन को, कि इन पर मुकदमा चले। और लीडर्स किसके, ग्रुप्स के जिनमें शामिल हैं, ये लश्कर तैयबा है, जैश ए मोहम्मद है, अलकायदा है, तालिबान है, ये सब। तालिबान के पहले द लगता है भाई, ये ग्रुपिंग है, इससे पहले द लगेगा हमेशा। फिर समझना, तो यहाँ कह रहा है कि भाई इसे एक स्टिकिंग पॉइंट बनाते हुए, कि एक रुकावट बनाते हुए कि भाई आपने ये नहीं किया इसलिए हम आपको इस ग्रे लिस्ट से बाहर नहीं जाने देंगे। तो ऐसा करते हुए एफ ए टी एफ, अब एफ ए टी एफ की जानकारी है विच यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउंस कनेक्शन इससे है, तो वर्क्स आ गया एफ ए टी एफ को देखकर, तो जो कि म्यूचुअल कंप्लायंस के प्रिंसिपल पर काम करता है कि भी आप भी अपने जो हमने टास्क दिए हैं उसका पालन करो, तो हम भी आपके, हमने जो शर्तें रखी है अगर आप पालन करोगे तो हम भी हमारी जो प्रतिबद्धताएं हैं, हमने जो कमिटमेंट किया है वो पूरा करेंगे। ये है म्यूचुअल कंप्लायंस। तो इसने क्या किया है, अब यहाँ से यहाँ तक तो परिचय हो गया इसका। अब आ जाओ एफ ए टी एफ को। F A T F has made it clear, F A T F ने यह स्पष्ट कर दिया है, that conjunction है कि Pakistan must complete the prosecution, कि पाकिस्तान को जरूर से जरूर प्रोसिक्यूशन को कंप्लीट करना चाहिए। किसका? सभी प्रोस्क्राइब लीडर्स का, और किसके लीडर्स? ग्रुप्स के, जिनमें शामिल हैं लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद और अलकायदा और तालिबान। ठीक है, by adding six more items, by adding कहा था ना कि इसने क्या किया कि एक तो रखा है इसको अभी तक हटाया नहीं, डिलिस्ट नहीं किया। दूसरी बात उन्होंने क्या किया, थर्टी नाइन जो मेंबर्स का ग्रुप है एफ ए टी एफ, इसने ये और कह दिया कि भाई और टास्क और दो इसको। तो बाई एडिंग, ऐड करके जोड़ के छः और आइटम्स टू द लिस्ट, और ऐड के साथ टू लग गया, किसमें? इस लिस्ट में। On amending its money laundering act, और किस चीज़ के छः पॉइंट जोड़े हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जो आपका है, जो अधिनियम है आपका, उसमें आप सुधार करो। And cracking down on, crack down on का मतलब होता है सख्त कार्रवाई करना, टेक स्टर्न मेजर, नोट कर लीजिएगा। ये क्रैक डाउन ऑन का मतलब है टेक स्टर्न मेजर, मतलब सख्त कार्रवाई करना। और कहा कि सख्त कार्रवाई करो ऑन अदर बिजनेसेस, अन्य जो काम हैं उन पर, इन्वॉल्व इन मनी लॉन्ड्रिंग, जो कि शामिल है मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग में। The F A T F has indicated, F A T F ने इशारा किया है that Pakistan could remain on the grey list, कि पाकिस्तान कुड यहाँ पे पॉसिबिलिटी बता रहा है कि ये रह सकता है ग्रे लिस्ट में for at least another one to two years, कि एक या दो साल तक ये रह सकता है। फिर समझो, ऐड करते हुए छह और आइटम्स इसमें ऐड कर दिए, किस में? इस लिस्ट में। किस बात को लेकर? मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को अमेंड करने को लेकर, और जो बाकी के जो कामकाज हैं, बिजनेसेस हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उन पर सख्त कार्रवाई करके। और बिजनेसेस कौन से? जो कि मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग वाले काम होते हैं, उन पर सख्त कार्रवाई करनी है, ये टास्क जोड़ दिए। तो ऐसा करके एफ ए टी एफ ने इशारा कर दिया है, इशारा दे दिया है, हैज़ इंडिकेटेड इसकी वर्ब है, दैट कंजंक्शन है कि पाकिस्तान जो है वो रह सकता है, है ना, किसमें? ग्रे लिस्ट में, किस कम से कम कितने दिन, आ, समय तक? एक से दो साल तक। फॉर इंडिया, भारत के लिए, Pakistan continuous on the list is some comfort. Bharat के लिए पाकिस्तान का जो लगातार इस लिस्ट में बना रहना है वो कुछ राहत की बात है। इवन एज, इवन एज का मतलब होता है वाइल, मतलब साथ साथ में जब दो काम होते हैं उसके लिए यूज करते हैं इवन एज। It await, साथ ही ये इंतजार है भारत का, द जस्टिस, ट्रू जस्टिस, कि सच में यहाँ पे न्याय मिले। डिलीवर्ड टू लीडर्स, मतलब सच्चा यहाँ पे पनिशमेंट मिले, यहाँ पे जस्टिस से मतलब पनिशमेंट से है। किसको दिया जाए? लीडर्स को। किसके लीडर्स को? ग्रुप्स। ग्रुप्स कौन से? जैसे कि ये वाले हैं। और इसमें शामिल है कौन सा ग्रुप? जिसमें मुंबई 26/11 वाला जो हमला हुआ था, पार्लियामेंट 2001 का पठानकोट और पुलवामा वाला जो हमला हुआ था, ये सब। And not just terror financing, केवल टेरर फाइनेंसिंग ही भारत का मतलब उद्देश्य नहीं है, समझ रहे हो। तो भारत के लिए पाकिस्तान का जो कंटिन्यूएंस है कि इस लिस्ट में पाकिस्तान बना हुआ है, ये कुछ कंफर्ट की बात है। साथ ही इसका इंतजार है। अवेट जो है ये वेट फॉर के जगह पे लगाते हैं हम, तो अवेट के साथ में फॉर नहीं लगाते हैं क्योंकि अवेट जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब सीधा ऑब्जेक्ट लगाते हैं। भारत इंतजार कर रहा है किस चीज़ का कि यहाँ पे ट्रू जस्टिस मिले, मतलब बिल्कुल सही सज़ा मिले। किसको दी जाए सज़ा? उन नेताओं को जो ग्रुप्स के नेता हैं। सच एज एग्जाम्पल देने के लिए आता है, जैसे कि लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, किसके लिए? हमलों के लिए। हमले कौन से? जिसमें शामिल है मुंबई 26/11 वाला, पार्लियामेंट 2001 वाला, पठानकोट और पुलवामा वाला, ना केवल टेरर फाइनेंसिंग, है ना। टेरर फाइनेंसिंग वाला मुद्दा तो है, लेकिन साथ साथ में भारत ये भी चाहता है। हाउएवर, हालांकि द प्रोसेसेस ऑफ एफएटीएफ, जो प्रोसेसेस हैं एफएटीएफ के, that has taken a justifiably hard line. Hard line का मतलब है सख्ती करना, स्ट्रिक्ट होना, ठीक है। तो जो प्रक्रियाएं हैं एफएटीएफ की, अब दैट यहाँ पे एफएटीएफ के लिए है, जिसने कि बड़े ही उचित तरीके से बड़ी सख्ती बरती है पाकिस्तान के केस में, मस्ट बी चेक्ड। इन प्रोसेसेस को ज़रूर से चेक किया जाना चाहिए फॉर ओवररीच। ओवररीच का मतलब क्या होता है? ओवररीच का मतलब होता है कि अपने अधिकारों से बाहर जाकर काम करना, आपकी अथॉरिटी से बाहर जाकर काम करना। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा, ये भी चेक करना पड़ेगा कि कहीं ये ओवररीच का मुकदमा मामला तो नहीं है। As India faces its mutual evaluation report, क्योंकि भारत जो है अपनी जो ये रिपोर्ट है इसका सामना कर रहा है, that has been delayed due to the pandemic. ये जो रिपोर्ट है ये डिले हुई है किस कारण से? पेंडेमिक के कारण, वैश्विक महामारी के कारण, ठीक है। तो हालांकि जो प्रक्रियाएं हैं एफएटीएफ की, जिसने कि जस्टिफिएबली हार्ड लाइन यहाँ पे ली है इस केस में, एफएटीएफ ने पाकिस्तान वाले केस सख्ती बरती है, तो ये जो प्रोसेसेज हैं इनकी जांच होनी चाहिए ओवररीच के लिए, क्योंकि भारत यहाँ पे म्यूचुअल इवैल्यूएशन रिपोर्ट का सामना कर रहा है। और मतलब भारत से भी पूछा गया है कि कहीं सख्ती भारत के कारण तो नहीं हो रही है, ये सब भी देखा गया है इंटरनेशनल तौर पर। ये रिपोर्ट जो है आनी बाकी है, पेंडेमिक के कारण देरी इसमें हुई है। न्यू दिल्ली शुड एक्सपेक्ट, अब भारत को क्या करना चाहिए यहाँ पे आशा करनी चाहिए, ठीक है, एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो न्यू दिल्ली मतलब देश की राजधानी है, मतलब भारत की बात है। That Pakistan will push for a critical investigation, क्या कि पाकिस्तान जो है मतलब यहाँ पे ये एक्सपेक्ट करे, शुड यहाँ पे संभावना है कि शायद यहाँ पे अब भारत को एक्सपेक्ट कर लेना चाहिए, मान लेना चाहिए कि पाकिस्तान यहाँ पे प्रयास करेगा किस चीज़ की, कि ये भारत के जो A M L C F T regime है, बताया था एंटी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग है, ये सब। तो इस सिस्टम की जांच के लिए कहेगा ये पाकिस्तान कि भारत की भी जांच करो। And with the FATF announcing a new focus on extreme right wing terrorism, और एफएटीएफ ने अनाउंस कर दिया है कि अब एक नया फोकस उनका है इस ईआरडब्ल्यू पर। इट इज़ क्लियर, ये स्पष्ट है that there will be more political aspects, कि कुछ और राजनीतिक यहाँ पे पहलू होंगे। एस्पेक्ट का मतलब पहलू, टू इट्स टेक्निकल स्क्रूटिनी, इस तकनीकी जांच में, देशों की जांच में, इन द फ्यूचर, भविष्य में। स्क्रूटिनी का मतलब है क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन कह सकते हो, क्लोज ऑब्जर्वेशन कह सकते हो, नज़दीकी जांच, सूक्ष्म जांच, ये सब। तो भारत को यहाँ पे ये मान लेना चाहिए, एक्सपेक्ट कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान जो है वो कोशिश करेगा क्रिटिकल इन्वेस्टिगेशन की, कि भारत का जो A M L C F T regime है उसकी भी जांच की कोशिश करेगा। और अब एफ ए टी एफ ने अनाउंस कर दिया है कि हमारा नया फोकस जो है वो इस चीज़ पर है, ई आर डब्ल्यू पर, extreme right wing terrorism. Extreme मतलब उग्र को बोलते हैं, अतिवादी को बोलते हैं। राइट विंग टेररिज्म का मतलब जो पूरी तरीके से टेररिज्म को सपोर्ट करता है, अब उन पर फोकस यहाँ पे शिफ्ट इसने किया है। तो ये स्पष्ट है कि कुछ और राजनीतिक पहलू होंगे। तो मोर पॉलिटिकल एस्पेक्ट सब्जेक्ट है, इसकी वह विल भी है, क्योंकि दैट तो कंजंक्शन हो गया, देयर से स्टार्ट है तो इन्वर्जन लग गया। और किसके एस्पेक्ट्स होंगे, टेक्निकल स्क्रूटिनी के, कि एफ ए टी एफ जो तकनीकी अब जांच करेगा देशों की भविष्य में, उसके बहुत सारे राजनीतिक पहलू भी होंगे। तो ये तो हो गया आपका आज का एडिटोरियल। अब देखते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस। मैंने देखो पहले भी बताया था कि फाइनेंशियल एक्सप्रेस हमने एक नया फीचर जो शायद यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं चल रहा है, नया फीचर ऐड किया हुआ है। और इसमें या तो बिजनेस की न्यूज़ हम लोग the Hindu से ही ले लेते हैं, अगर आती है कोई ऐसा आर्टिकल बिजनेस न्यूज़ है तो हम ज़रूर उसको डिस्कस करते हैं। अगर वो आर्टिकल नहीं आता है किसी दिन तो हम फाइनेंशियल एक्सप्रेस से कुछ चीज़ें डिस्कस करते हैं ताकि फाइनेंशियल न्यूज़ तो आप रेगुलर पढ़ने को मिले आपको। Large central public sector entities, entities का मतलब है कंपनीज कह दीजिए, एंटिटीज़ का मतलब ऑर्गेनाइजेशंस कह दीजिए। तो बड़ी जो सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटिटीज़ हैं, सार्वजनिक क्षेत्र की, केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की जो संस्थाएं हैं, कंपनीज हैं, अंडरटेकिंग्स हैं, ये सब सब्जेक्ट हैं यहाँ पे, ठीक है। मतलब यहाँ एंटिटीज़ के बारे में बता रखा है आपको हाइफन लगा के, कंपनीज और अंडरटेकिंग्स, ये हो गया बिजनेस। जॉब्स अचीव्ड टेन परसेंट, इन्होंने अचीव किया दस प्रतिशत, किसका, अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर का। इस कैपिटल एक्सपेंडिचर को शॉर्ट में हम कैपेक्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो पूंजी व्यय जो होना चाहिए, टारगेट रखा था इन्होंने दस प्रतिशत, मतलब टारगेट रखा था इन्होंने फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस का, तो इसके अंदर इन्होंने दस प्रतिशत जो है वो टारगेट अचीव किया है, ठीक है। For the in the first two months of the current financial year, कि वर्तमान जो वित्त वर्ष है इसके शुरुआती दो महीने के लिए इन्होंने ये तय किया है। बाय स्पेंडिंग कैसे किया ये भी टारगेट पूरा, भी आपने एक्सपेंडिचर का टारगेट है तो ये तो खर्चा करके पूरा करोगे, तो खर्चा कितना किया इसके लिए, तिरसठ हज़ार करोड़ का। अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल सोर्सेज, किसके अनुसार है रिपोर्ट ये, ऑफिशियल सोर्सेज के अनुसार। फिर समझना, ये आपका सब्जेक्ट हुआ, इसकी वर्ब अचीव्ड हुई।
तो बड़ी जो केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की जो संस्थाएं हैं इन्होंने अपना जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है टारगेट रखा था 2022 फाइनेंशियल 2022 का, उसके 10% को इसने अचीव कर लिया है शुरुआत के दो महीनों में वर्तमान वित्त वर्ष के। और कैसे किया, तिरसठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च करके, ऑफिशियल सोर्सेज के अनुसार ये रिपोर्ट है। गिवन प्रेपोजिशन है, इसका मतलब है कंसिडरिंग, इसका मतलब क्या है, कंसीडरिंग। तो given the second Covid wave, तो दूसरी लहर को देखते हुए, दैट ये रिलेटिव प्रोनाउन है तो इससे संबंध कोविड वेव से, जिसने कि क्या किया, देश को हिट किया, प्रभावित किया। स्ट्रक जो है वो स्ट्राइक की सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म भी यही होती है, प्रहार करना, अटैक करना। तो सेकंड वेव ने क्या किया था, देश को प्रभावित किया बुरी तरीके से। This is a decent number. Decent का वैसे विनम्र भी होता है, डिसेंट का वेल ड्रेस्ड भी होता है, लेकिन यहाँ पर डिसेंट का मतलब है बिल्कुल गुड है, आप कह सकते हो सेटिस्फैक्ट्री है, संतुष्टिजनक है, ये सब इसके मतलब हो गए। तो ये संतुष्टिजनक आंकड़ा है। तो ये देखते हुए कि दूसरी लहर ने देश को प्रभावित किया बुरी तरीके से, ये जो आंकड़ा है ना, ये एक संतुष्टिजनक आंकड़ा है। दीज एंटिटीज, ये जो संस्थाएं हैं, अचीव्ड जस्ट अबाउट 2%, इन्होंने केवल 2% यहाँ पे अचीव किया, किसका, एनुअल कैपेक्स टारगेट का, जो वार्षिक कैपिटल एक्सपेंडिचर बताया था मैंने आपको, इसकी शॉर्ट फॉर्म कैपेक्स होती है, जो टारगेट रखा था वार्षिक रूप से कैपिटल एक्सपेंडिचर का, in the year ago period, मतलब एक साल पहले की अगर बात करें तो उस समय तो 2% ही अचीव हुआ था। When nation wide lockdown brought economic activities to a stand still, और दो साल पहले क्या हुआ था, मतलब एक साल पहले क्या हुआ था, जब राष्ट्रव्यापी जो लॉकडाउन लगे थे उसके कारण इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो हैं वो आ गई थी कहाँ पर, स्टैंड स्टिल पर, मतलब रुक गई थी। तो bring to a stand still मैंने बताया था, इसका मतलब होता है रुक जाना, रुकने का कारण बनना। With the union government thrust on, इस थ्रस्ट का मतलब है एफर्ट। तो यूनियन गवर्नमेंट का प्रयास क्या है, investment led economic growth revival, कि यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ रिवाइवल चाहती है सरकार कि आर्थिक वृद्धि में रिवाइवल हो, आर्थिक वृद्धि फिर से पटरी पर आए। इसके लिए कैसे क्या करेगी, इन्वेस्टमेंट लेड, मतलब निवेश के आधार पर चाहती है, निवेश के कारण ये रिवाइवल हो, ये गवर्नमेंट का प्रयास है। तो इस प्रयास के साथ the finance ministry is learn to have, तो ऐसा जानने में आया है, ये पैसिव वॉइस है, कि फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है इसने हाल ही में कहा है सीपीएसई से क्या, एक्सेलरेट द पेस, कि गति को तेज करो, to achieve the financial 2020 capex target, कि इस टारगेट को पूरा करने के लिए गति तेज करो by the third quarter itself, और कहां तक, तीसरे क्वार्टर तक ही कंप्लीट कर दो इसको आप। द आइडिया इज, अब विचार क्या है कि क्यू फोर इज अवेलेबल, कि क्वार्टर फोर जो अवेलेबल है for enhancing the capex further, कि आगे कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ाने के लिए, एनहांस करने के लिए क्यू फोर तो हमारे पास बचेगा ही, ये ऑफिशियल ने कहा, एक अधिकारी ने बताया। ठीक है, तो ये छोटा सा एक पार्ट होता है फाइनेंशियल एक्सप्रेस का, जिससे आपको कुछ चीज़ें समझ, जैसे कैपेक्स आपने सीख लिया, कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, थ्रस्ट सीख लिया कि एफर्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं, है ना। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें कुछ नए टर्म्स होते हैं, वो सीख कर आप अगर अप्लाई करते हैं इन चीज़ों को तो बहुत अच्छे से आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी।
तो ये था दोस्तों आज का एडिटोरियल। मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।